सात्यों स्वागत है आपका Self Study Classes with Sumit Zen YouTube Channel में सात्यों स्टार्ड हो चुक है आज का इस सेशन सबी लोग एक बार वीडियो को लाइक जरूर कर देंगे और 2020 Test Series से आपको जुड़ जाना है ठीक है? एक बार लाइक जरूर करना है और जिन्होंने अभी तक Self Study Classes का एप डाउनलोड नहीं किया है वो आज ही Self Study Classes को दोस्तो एप को डाउनलोड कर लें और 2020 Test Series से आपको जुड़ना है जो की बिलकुल फिरी है सब्ताह में दो दिन आपके लिए दोस्तो एटेस सीरिज करवाई जाती है तो जिन भी सातियों को New Batch में जुड़ना है दोस्तो और निचोड किलास है यानि कि TGT, PGT, Special निचोड किलासों में जिनको जुड़ना है वो आज ही एटवीसल ले लें दोस्तो अभी आप 1099 में एटवीसल ले सकते हैं है ना बहुत सारे student ने ले लिया है अब आपकी बारी आप भी ले सकते हैं आपको अगर अच्छी तैयारी करना है है ना तो Self Study Classes एप को आज ही डाउनलोड कर लें लाइब किलासों के माध्यम से रिकॉड़ेट किलासों के माध्यम से निचोड किलास के माध्यम से टिर्की वीडियो और दोस्तों Topic Wise Test के माध्यम से आपका अध्यम बेहित्तर होगा है ना तो जिन भी सात्कियों को Start दोस्तों पढ़ना है और शुरुवात से पढ़ना है तो शुरुवात से बैच Start हो चुका है है ना आप भी पढ़ सकते हो दोस्तों सुरुवात से अध्यान कर सकते हो तो आज ही दोस्तों Self Study Classes से आप डाउनलोड करें और दोस्तों इस कोर्स से जड़ने के लिए आप जड़ सकते हो ठीक है बहुत बढ़िया तो श्टार्ट करते हैं आज का चाकरी पंची करें आ काम एप पंग्ती किसकी है तुलिसी दास की शूर दास की रियदास या फिर मलूक दास की यह पंग्ती आपको चैन करना है दोस्तों किस पंग्ती के जो रचनाकार है वो कौन है जल्दी से बताएंगे समी लोग इस पंग्ती के रिचनाकार कौन माने जाते हैं अजगर करेना चाकरी और पंची करेना काम और आपने बिल्कुल सही आंसर बताया है कि सर यह जो पंग्ती है ना तो तुल्शी दास की है ना सूर दास की है ना रियदास की है यह पंग्ती है मलूक दास की यानि कि आपका उत दोस्तों और रजब ने दो कॉस्चन यहां से आप से पूछे जाएंगे तो आपको बताना रजब के गुरू कौन थे नानक थे दादू दयाल थे रैदास थे या फिर मलूक दास थे रजब के गुरू कौन थे एक कॉस्चन आपको बताना है और दोस्तों लाइक जरू कर दे ना Self Study Classes एप को जरूर डाउनलोड कर लेना सबी लोग है ना अच्छा क्वेश्चन है और आप लोगों ने बिलकुल अच्छा बताया है उत्तर बताया है कि सर रजजब के जो गुरू माने जाते हैं वो माने जाते हैं दोस्तों कौन दादू दयाल दादू दयाल माने जाते ह राइट आंसर है बी नमर आपका बिलकुल शाही है लेकिन एक क्वेश्चन और पूछा जाता है दोस्तों कि दादू दयाल की बानी का संकलन रजजब ने किस नाम से किया था एक क्वेश्चन आपको बताना है दादू दयाल की बानी का संकलन रजजब ने किस नाम से किया यह आपको बताना है जल्दी से सभी लोग बताएंगे यह प्रशन आपके लिए दिया गया है फटापट से अंगला क्वेस्चन है दोस्तों है ना सबंगी रचना किसकी है बताना है आपको रजजब की दादू दयाल की रैदास या फिर पीपा की बताएं बहुत बढ़ी आंसर बताया है अनूप राजपूजी वेरी गोड है ना ममता जी अंग बधू नाम से किस नाम से किया था रजजब ने अंग बधू नाम से किया था यह आपको याद रख्टे ना है दादू दयाल की बाणियों का संकलन रजजब ने किया था अंग बधू न क्या नाम से किया था अंग बधु नाम से हरडेवानी नाम से नहीं अंग बधु नाम से किया था जो आपका बिलकूर सही है अब आपको बताना है कि हरडेवानी नाम से किस ने किया ये भी कॉस्चन आता है दादू की बाणियों का संकलन हरडेवानी नाम से किस ने किया ये भ अब आपको हरड़े बानी नाम से बताना है किसने दादू की रचनाओं का संकलन हरड़े बानी नाम से किसने किया था एक कोश्चन भी आता है जल्दी से आपको बताना है अंगला क्वेस्चन है गोस्वामी तुल्शी दास ने राम चरितमानस की रचना किस संबत में की थी संबत पूछा गया आप से बहुत बढ़ी आंसर आया है कि सर संते दास और जगन दास किस नाम कुन ने किया था संते दास और जगन दास संते दास और जगन दास ने दोस्तो जगन दास ने ये जो है हरडे बानी नाम से दादू की बानियों का संकलन किया था जबकि अंग बदू नाम से अंग बदू नाम से दोस्तो रजब ने दादू की बानियों का संकलन किया था गोश्वामी तुलशी रास की एज रचना है दोस्तो राम चरित मानस आपको पता है इसमें कितना समय लगा था ये भी सभी लोग बताना इसका आपने संबत पूचा गया तो संबत सीता आपको लगाना है संबत 1631 है ना और दोस्तो अगर इस भी की बात होगी तो 1500 चोहतर ठी कितना समय लगा था कमेंट में सबी लोग बताएंगे अंगला क्वेश्चन है रहीम करत मदनास टक की भासा क्या है रहीम करत मदनास टक की भासा क्या इतना अच्छा क्वेश्चन है दोस्तो रहीम की एक रचना है मदनास टक सबसे बड़ी बात तो यही आंसर आपको याद रखना है प्रश्न ये भी पूचा जाता है कि मदनास्टक की रिचनाकार कौन है तो आपको बताना रहीम है अब रहीम की जो मदनास्टक भासा है इसकी भासा क्या है ये भी आपको बताना है सबी लोग वीडियो को लाइक जरू करेंगे है ना और सबी लोगों ने बताया है कि सर दो वर्स साथ माँ है और 26 दिन दो वर्स साथ माह और 26 दिन ये समय लगा था राम चरितमानस की रचना में हैना संबत 1631 इसका रचना काल माना जाता है और यहाँ पर आपने जो उत्तरचेन किया है दोस्तों वो उत्तरवताया है कि सर मदनास्टक की भासा खड़ी बोली है क्या है खड़ी बोली यानि कि आप का ये नमबर बिलकुल सही होता है ये नमबर आपका सही हो जाता है ठीक है अंगला कोस्चन बताना है सूर्दास की अधिकतर रचना है किस भासा में हैं सूर्दास की अधिकतर रचना है किस भासा में हैं आपको चेन करना है खड़ी बोली में हैं अबदी में हैं ब्रज में हैं या फिर राजिस्थानी में हैं सूर्दास की अधिकतर रचनाएं किस भासा में हैं प्रश्ण किरमांक बन 90 बन का उत्तर बताना है एक बार लाइक जरूर कर देना सभी मित्रों का है ना मित्रों को दोस्तो और सूर्दास की भासा सूर्दास जी के बारे में अपन पढ़ते हैं कि सर ये बासल के चितेरे कभी कहे जाते हैं ये बासल समराट कहे जाते हैं बासल का ये कौना कौना जाक के आए हैं इनके गुरू का नाम बलवा चार है हैना ये दोस्तो करशन काब धारा के प्रम माने जाते हैं इनकी रचना है सूर सागर है ना सूर सारा वली साहित लहरी मानी जाती है और यहां पर आपको पता है कि सूरदास की अधिक तर जो रचना है वो रचना है ब्रज भासा में है यानि कि आपका तीन नमबर जो सी नमबर है वो सही हो जाएगा मेला आचल उपन्या से रिचनाकार होने कि मैला आचल कि परकार का उपनियास दोस्तों आपको तक मैं आपको एक क्वेश happensma ङाता हूँ बोदेलखंड से संबंदित, पूर्णिया, चथीजगर या फिर दोस्तों आबद से संबंदित माना जाता है, कमेंट में आपको लिखना है और बहुत अच्छा अंसर आया सभी लोगों का, किसर जो मेला आचल है, कि कैसा हो पन्यास है, जन्दी से बताईए, ये पूर्णिया बिहार के पूर्णिया से संबंदित है, पूर्णिया अंचल से संबंदित है, दोस्तों ये बी नम्मर है, जब आप से question पूछा जाता है, कि परताम अंचले को पन्यास कौनसा है, तब आप उत्तर लगाते हो, मेला आचल, रचनाकार कौन है, फणी सोनात रेनू, इसका संबंद है, पूर्णिया से, हैना बिहार के पूर्णिया अंचल से संबंदित है, नेक्स्ट है, पदमाकर की रचना कौनसी है, पदमाकर की रचना कौनसी मानी जाती है, दोस्तों, एक रचना तो इनकी अपनने पढ़ा था, प्रबोध पचासा, एक रचना पूछी जाती ह की प्रबोध पचासा किसकी पदमाकर की प्रबोध पचासा लेकिन पदमाकर की रचना यहां पर पूचा गया इस चार हैं दोस्तों प्रेम बाटी का ललत ललाम कभी प्रिया या फिर जगत दिनोध कौनसी रचना है जो दोस्तों पदमाकर जी की मानी जाती है सबी लोग बता सुरूवाट से अद्यान भी आप कर सकते है और पदमाकर की रचना कौन सी है यह आप से पूचा गया तब आपका सीधा उत्तर चार नम्मर चला जाता है जगत दिनोद कई बार यह पूंचा गया जगत दिनोत के रचना कार कौन है पदमाकर प्रबोध पचासा किसकी रचना है पदमाकर की बेरी गोड आंसर लहर किस विधा की रचना है दोस्तो यह लहर पूछी गई लहर बताना है लहर में दोस्तो चार लंबी कविताएं संकलेत मानी जाती है तो आपको बताना है तो जल्दी स से बताओ सभी लोग बताएंगे और आपको पता है एक दोस्तों आपने प्रलाइक की छाया पड़ी होगी प्रलाइक की छाया है ना और लहर किस बिधा की रचना है ये बिधा आप से पूचा गया अब बिधा पूचा गया है तो जल्दी से कमेंट भी आपका आजाना लाइक नहीं किया वो लाइक करके सब्सकाइब जरूर कर लेना दोस्तों और लहर किस बिधा की रचना मानी जाती है ये आपको चेहन करना है तो बोली सरीक काब बिधा की रचना है और इसमें चार लंबी दोस्तों कविताएं संकलेत हैं और इसमें सबसे बड़ी है कौन सी प्रलाइकी छाया प्रलाइकी छाया इसको भी अपन को याद करना है प्रगती सील लेकक संग की स्थापना कब की गई थी दोस्तों है ना भारत में आपको बताना है कब की गई थी प्रश्न अच्चा है वीडियो को लाइक करना है अपने मित्रों तक शेयर ज़रू करना है और जिन भी साथियों को एड़ी से लेना है वह एड़ी से जरूर लेंगे ठीक है बिलकुल ठीक है और दोस्तों मेरा जो नंबर है वो नंबर है 90, 98, 60, 92 और 91 ये हमारा कॉलिंग नंबर है और बॉट्सप नंबर है दोस्तों कौन सा वासट, 63, 33, 05 और 86 ये बॉट्सप नंबर है और एक कॉलिंग नंबर है ठीक है तो प्रगतिसी लेकक संग की स्थापना कब हुईती तो आपको पता 1936 में लखनव में इसका प्रतम अदिबेशन हुआ था नागरजुन किस बर्गे के कभी है ये भी आपको नीचे नंबर चल ला है दोस्तों एक बॉट्सप नंबर और एक कॉलिंग नंबर दौनों नंबर चल ला है है ना नागरजुन किस बर्गे के कभी माने जाती है ये आपको बताना है प्रगति सी लेकक संग की स्थापना 1936 में हुई थी और 1936 में दोस्तो इसका प्रतम अधिबेशन लखनव में हुआ था और लखनव में इसके प्रतम जो अध्यक्ष थे वो थे कौन प्रेम चंद जी है ना नागरजुन किस बर्गे के कभी है प्छाया बादी है प् था नागरजुन का 1911 में हुआ था 1911 में नागरजुन का जन्म हुआ यह जो नागरजुन है दोस्तों इन्होंने भी आंचले को पन्यास लिखे हैं नागरजुन ने लेकिन आपको पता होगा कि नागरजुन को आधुने कल का कबीर कहा जाता है क्या कहा जाता है इन्हें आ प्रगतिबाद के प्रवर्तक पंत माने जाते हैं इनको थोड़ा थोड़ा याद भी करते जाना है कभिता की तीसरी आख के रचनाकार कौन है इसकी रचना किसने की अच्छा कॉस्चन है वीडियो को लाइक जरू करेंगे और तेर भी आपको कर देना है तरों तक जल्दी से करें सबी लोग इतना अच्छा कॉस्चन आपसे पूचा गया दोस्तों और वीडियो को लाइक जरू करना है और मॉडल पेपर में दोस्तों वो मॉडल पेपर में भी एडविशन आप ले सकते हैं कभिता की तीसरी आख और अच्छा कॉस्चन है यह पू प्रभाकर सोत्रिये आपका बिलकोड शही है बैरी गोड आंसर श्री नमबर आपका बिलकोड शही अंगला कॉस्चन है मल्ली का किस नाटक की पात्र है माधिबी हैना सूर की अंतिम करन से सूर की पहली करन तक असाड का एक दिन या फिर आठबा सर्ग मल्ली का किस नाटक क पात्र है जल्दी से आपको चैन करना है जल्दी से बताना है है ना उत्तर आपका क्या हो जाएगा मल्ली का किस नाटक की पात्र है यह आपको चैन करना है वीडियो को एक बार लाइक जरू कर देना है मित्रो और सेर जरू कर दें है ना तो यह अच्छा कोश्चन आया है और म अलिका आपको पता है कि सर ये आसाल का एक दिन, आसाल का एक दिन की पात्र है, और ये आसाल का एक दिन दोस्तों काली दास के जीवन पर आधारित है, एक कौस्चन आता है काली दास के जीवन पर आधारित कौन सा नाटक है, तो आसाल का दिन, इसके रचनाकार कौन है, बुर कुमर नारण किस सब्तक के कभी माने जाते हैं शबी लोग बताएं तार सब्तक दूसरा तीसरा या फिर चौथा आपको बताना है उत्तर क्या हो जाएगा बहुत अच्छा कॉस्चन है दोस्तो और वीडियो को लाइक जरू करना है सेयर कर देना अपने मित्रों तक कुमर नार किस सब्तक के कभी हैं इसका उत्तर सीधा सीधा आपको बताना है तो अपनने पढ़ाता प्रयाक के कुमर केदार विजय कीर्ती के मद में सर्वेश सुर्बने एक ट्रिक निकाली थी तो आपने उत्तर लगाया कि सरे प्रयाक के कुमर केदार तीसरा यानि कि तीसरे इतार तक से संबन देते हैं सी नम्मर आपका बिल्कुल सही हो जाता है जो आपने राइट आंसर बताया है हरी घास पर छणबर किस रचनाकार की रचना है हरी घास पर छणबर की रचनाकार कौन है इसका आंसर आपको बताना है जल्दी से बताएंगे सबी लोग वीडियो को एक बार लाइक करते हुए सेर करते रहें अपने मित्रों को ठीक है हरी घास पर छणबर इसके रचना कार कौन माने जाते हैं और दोस्तों यह जो हरी घास पर छणबर है यह जो रचना है यह रचना आपने बिलकुर सही बताया बोलिसर अग्गे लगा दो है ना अग्गे के लिए आपसे अगर कभी पूचा जाए कि इन्हें ग्यानपीट प्रोस्कार किस रचना के लिए मिला अग्गे के लिए अगर पूचा जाए कि इन्हें साहित तकादियों प्रोस्कार किस रचना के लिए मिला तो इन दोनों प् पूछा जाता है हालाबाद के प्रवर्तक कोन है तो हालाबाद के तो सभी को पता है कि सर अ करते हैं जल्दी पताएंगे और बहुत अच्छा qos function आया है शबी लोगों ने बताया है मुलिसर मासलबाद की बात करोगे तो रामेश वर सुकल अंचल यानि कि आपका जो ये नम्मर है वो बिलकुर सही है हालाबाद के प्रबरतक हरिवन्स राय बच्चन ये आपके दोस्तों क्वेस्चन सही हो जाते हैं अंगला क्वेस्चन प्रगति बाद का आधार क्या है ये क्वेस्चन आपसे पूछा गया प्रगति बाद का आधार क्या माना जाएगा बताएं जल्दी से प्रगति बाद का आधार पूछा गया तो इसका आंसर आपको चैन करना है ऐसा question आता है दोस्तो तो प्रगति बाद का आधार क्या है बताईए एक questions आये 202 doubts में लिया ता किसी ने है ना लेकिन यहां पर आपको उत्तर बताना है बताएं कौन-कौन सही बता रहा है प्रगति बाद का आधार क्या है और यह तो है नहीं रहस्वाध यहाला बाद भी नहीं है ये प्रकृति बाद भी नहीं है उत्तर क्या होगा उत्तर होगा द्वन्दात्मक बहुत एक बाद द्वन्दात्मक बहुत एक बाद यानि कि आपका डी नमबर सीधा सीधा आंसर डी बिलकूर सही हो जाएगा द्वन्दात्मक दोस्तों बहुत एक बाद ये प्रकृति बाद का आधार माना जाता है अंगले कोस्चन की और बढ़ेंगे रामधारी से दिनकर की काब किरती कौन सी है दिनकर की काब किरती आपको बताना है फटाक से आप लोग लखेंगे वीडियो को एक बार लाइक कर देना अपने मित्रों तक सियर जरुर करती रहें दोस्तों है ना और दिनकर जी का मैंने कई बार आपको बताया कि सर 1908 में तो दिनकर का जन्म हुगा परसू राम की प्रतीक्षा इनकी रचना मानी जाती है रामधारी से दिनकर की दोस्तो और बसी एक रचना मानी जाती जिसे घ्यान पीट पुसकार मिला था जबकि लोकायतन यो महाकाब है दोस्तो किसका? पंत जी का महाकाब है ये भी आपको पता है नेक्स्ट प्रसनिक और बढ़ेंगे गोरक बानी का समपादन किसने किया? शांकृत्यान ने पीताम बर्दत बर्थवाल या फिर राम चंद्र सुकल ने गोरक बानी का संपादन करने बाले जो दोस्तों यहाँ पर जो बिद्वान है वो बिद्वान कौन है ये क्वेस्चन का अंसर आपको चेन करना है अच्छा प्रश्न है लाइक कर देना है गोरक ब मानी नाम से ये दोस्तों इन्हों ने किया था संपादन इन्हों ने किया था ठीक है और सी नम्मर आपका बिलकुर हो जाएगा सिद्ध साहित में सिद्धों की संक्या कितनी मानी इतना सरल कॉस्चन पूछा गया पुलिसर इतना सरल कॉस्चन में ने कहा हा सिद्धों की संक भावासा मानते हैं है ना उस सिद्ध साहित में सिद्धों की संक्या कितनी मानी जाती है और आपका उत्तर हो जाएगा शिद्धों की संक्या पुलिसर 84 फिर नातों की संक्या अगर पूछ लिया जाए कभी तो नातों की संक्या 9 शिद्धों की 84 ठीक है अलबार भक्तों की संक संक्या 9 आलबारों की संक्या 12 नैनारों की संक्या 63 ठीक है वेरी गोड अंगला क्वेस्टन नरोत्तम दास की प्रिसिद्धी प्रिसिद्ध रचना का नाम बताना है नरोत्तम दास नरो में उत्तम है जो वो है नरोत्तम दास इनकी प्रिसिद्ध रचना का नाम आपको बताना ह लाइक जरूर करते रहें सभी लोग है ना? और दोस्तों आपको वीडियो को सेयर कर देना है और आंगे बढ़ते जाना अपने मित्रों तक सेयर करते रहें और जिन भी सात्यों को दोस्तों आब लास्ट मन्त में दोस्तों अंतिम चड़ों में जब परिक्षा है आपके एक दो मैना के अंतरा होने बाली है सबी परिक्षा है तब आपको अध्यान बहुत अच्छे करने की ज़ूरत है उन्हरुत्तम दास की परसिद रचना का नाम क्या है तो आपने राइट अंसर लगा दिया सुदामा चर बहुत बढ़ी आंसर गुंडा कहानी है किसकी प्रिसाद गुंडा क्या देते हैं गुंडा प्रिसाद की कहानी है इसमें किस सासन का भरति इतिहास का चित्रन किया गया है किस यूग का चितरन किया गया सल्तनत यूग का मूगल काल का विक्तोरिया का सासन है या फर इस्ट इंडिया कंपणी का समाई कौन सा वरणण किया गया है यह आपको चेहर चेहन करना है और उत्तर बिल्कुर सीदा चला जाएगा पूली सर पिरसाद की जो गुंडा कहानी है गुंडा कहानी में उत्तर चला जाएगा Istria Company, Istria Company का दोस्तों इसमें समय काप क्या किया गया है? इसमें चितरण किया गया, यानी कि उत्तर आपका चार नंबर बिलकुर सही है, जिन्होंने चार बताया, उनका अंसर बिलकुर सही हो जाएगा. अंगला question है जैनेंद्र को मानव जीवन दरसन का सबसे बड़ा कहानिकार किसने कहा जैनेंद्र को मानव जीवन दरसन का सबसे बड़ा कहानिकार किसने माना है इसको आपको बताना है गीतिका जी बताईए जैनेंद्र को मानव जीवन का दरसन सबसे बड़ा कहानिकार किसने मा या पर दोस्तो नगेंदर ने नगेंदर ने माना है या राम बिला सर्मा या लच्छमी नाराण लाल जैनेंदर को मानव जीवन दर्सन का सबसे बड़ा कहानिकार किसने माना है ये क्वेस्चन आपको बताना है इतना अच्छा क्वेस्चन है जैनेंदर कुमार की बारे में आ सीधा चला जाता है लच्छमी नाराण लाल ने लच्छमी नाराण लाल ने यानि की डी नंबर इन्हों ने जैनेंद्र कुमानव जीवन दर्सन का सबसे बड़ा कहानी कार्माना है यानि की लच्छमी यानि की डी डी आपका लच्छमी नाराण लाल बिलकुर शही है इन्वे आपको लगाना है इसका उत्तर आपको बताना है वीडियो को लाइक और सेयर करते रहें अपने मित्रों तक इसी प्रकार से अध्यन करते रहें और दोस्तों सेल्फ स्टडी किलासे जो कि आपके प्रती प्रती बद्ध है हमेशा अंदरंतर इस किलास को कभी आपने मैस नहीं दो सकियां इस सिसू संब्धना से संबंदित कहानी नहीं है यानि कि आपका चार नंबर बिलकुल सही हो जाएगा महादेवी ने गौरा संसमरण किस पर लिखा गौरा संसमरण किस पर लिखा गिलाहरी पर गाय पर हिरनी पर या फिर इनमे से कोई नहीं गौरा इतना इसे कोई नहीं शबी लोगों को बताना है और सीधा सीधा अंसर कि महादेवी ने जो गौरा संसमरण लिखा दोस्तों किसके उपर किसके उपर लिखा है प्रश्ण किरमांक 210 और इतना अच्छा अंसर आप लोगों का आया है कि सर एक गाय के उपर लिखा गया यानि कि टू बन की किसकी रचना है इतना अच्छा कॉस्चन पूचा गया सुधिया उस चंदन के बन की रचना की रचना कार कौन है बनारसिदास चतुरवेदी बिद्या निबास मिस्र विश्रू कांते या फिर दोस्तों कुबेरनात राय सुधिया उस चंदन के बन की की रचना कार कौ चिनको अड़ी सल लेना वो एड़ी सल ले जिनको फिरी में टेस्ट देना है वो फिरी में दोजे टोस्तो टवन्टी ट्रेस्ट सलती है उस ट्रेस्स में भी आप ले सकते हैं और सुधियां उस चन्दन के बनकी नंगा прийम एरी पंगती किसकी है पताएं सभी लोगš см अधिकांस लोगों ने जो उत्तर लगाया है वो लगाया है विश्णू कांत किसकी पंक्ती है दोस्तों ये विश्णू कांत की पंक्ती है है ना सुधिया आउस से चंदन के बनकी ठीक है तो आपका उत्तर सी की तरफ जाता हुआ सी नमबर आपका बिल्कूर सही हो जाएगा कि या फिर दोस्तो आपको बताना है है ना लाक्टर बिद्या नवास मिस्त्र में बहुत सारे लोग कन्फ्यूज हो गए है ना अब यहां कर बताना है आपको ये बताएंगे सबी लोग कि रस्वी मानसा नामा कालोचना पुष्टिका के लेखा कौन है आपको पता है दोस्तो जो हमारे पैड मेंबर साती है जिनोंने कोर्स लिया है उनके लिए दो थर्टी पर नेचोड किलास होती है लाइफ किलास से चल ही रही है रस्मी मानसा नामा कालोचना पुष्टिका की रचनाकार कौन है ये आपसे पूचा गया तब आपका राइट रामचंद्र सुकली कि चला जाता है सी नम्मर चला जाता है मानस का हंस उपन्यास के लेका कौन है मानस का हंस अमरतलाल लांगर या सपाल या रामचन सुकल या पिर रेनू मानस का हंस ये किसका उपन्यास है मानस का हंस और इतना अच्छा क्वेस्चन है सभी से बनेगा सभी लोग लाइक जरू करना एक बार है ना मास्टर अधियम जी लाइक कर दें जल्दी से वीडियो को और यहाँ पर देखो मानस का हंस यह जो पन्यास है यह पन्यास है किसका बोले सर अमरतलाल नांगर यानि कि यह सुकली जी का तो नहीं है बोले नहीं है बोले सर यह मानस का हंस है अमरतलाल नांगर है नेक्स्ट है महा कभी सूर्दास किसकी आलोच किरती है आलोचना किरती बताना महा कभी सूर्दास ये किसकी आलोच किरती है दोसो चौदा कभीर तो आपको पता है कभीर नामा के किरती लिखी दोस्तो आलोचनात्मा किरती हजारी परसाथ दुवेदी से ने लेकिन महा कभी किसकी आलोचिकर्टी माने जाती है हजारी पर साथ दोवेदी जिनका जन्म 1907 में हुआ था दोवेदी के बारे में आप बहुत अच्छे से जानते हैं है ना तो आचार नंद दुलारे बाचपई राचार रामचन सुकल या फिर डाक्तर नगैंदर महा कभी सूरदास यह जो महा कभी सूरदास महा कभी सूरदास नामा के कालोच चिकर्टी इन्होंने लिखी है वो लिखी है दोस्तो नंद दुलारे बाचपई जी ने ठीक है बाचपई जी ने कभीर नाम से हजारी पर साथ दोवेदी ने लिखी ठीक है यह आपका एक दोस्तो इन्होंने भी लिखी नंदुरारी बाचपरी ने महा कभी सूर्दास ठीक है इस प्रकार से महा कभी सूर्दास नाम से ठीक है अंगला क्वेस्चन आजादी के बाद हिंदी कहानी के करम में पहला करम कौन सा है पहला करम आपको बताना है बताइए आजादी के बाद हिंदी कहानी के करम में पहला कर है नई कहानी है सचेतन कहानी है या फिर समानांतर कहानी है प्रश्ण क्रमांक 215 में सभी लोग बताएंगे आजादी के बाद आजादी के बाद ये बताओ जल्दी आजादी के बाद हिंदी कहानी के क्रम में पहला क्रम कौनसा है पहला क्रम कौनसा है नई कहानी सचेतन कहानी समानतर कहानी पहला क्रम कौन सा माना जाएगा बताएं आजादी के बाद कितना अच्छा कॉस्चन है और बहुत सारे लोग बता रहे हैं नई कहानी कुछ लोग बता रहे हैं सचितन कहानी लेकिन आपका उत्तर है नई कहानी है ना यानि कि आपका दो नमबर बिलकुर सही है टू नमबर आपका राइट आंसर हो जाता है वेरी गुड आंसर हिंदी भासा का उदगम और बिकास के लेकिन इतना अच्छा गुछा गया हिंदी भासा का उदगम और बिकास के लेकिन जाते हैं पूरा इंतजार करेंगे इस उत्तर बताने के लिए तो बताए हिंदी बासा का उद्गाउम और विकास के लेका कौन है लेका कौन है देखते हैं कौन-कौन बता रहा है बहुत सारे लोग इसमें सीधा-सीधा उत्तर मारेंगे मुझे पता है पूरा इंतजार कर रहे हम आपके उत्तर का और आप लोगों ने बहुत मस्त तरीके से बढ़िया तरीके से लगाया पूरी तागस से उत्तर हजारी परसाद दुवेदी लगाया है देख रहा था बहुत सारे लोगों ने हिंदी भासा का पूचा गया यहां पर उत्तर है जबकि उद्वाव और विकास है हिंदी साहित का उद्वाव और विकास हजारी साहित का और भासा का अलग अलग है ना हिंदी भासा का उद्गम उद्गम आ रहा यहां पर उद्वाव आ रहा है ना अंतर है और बोले सर आओ देखाना ताओ और लगा दिया उत्तर है ना बहुत बढ़िया हिंदी उपन्या या पिर अंग्रेजी उपन्यास कौन से उपन्यास माने जाते हैं बताएं हिंदी उपन्यासों की रचना के मूल आधार है तो क्या है मूल आधार क्या है बताएं मूल आधार क्या माने जाते हैं है ना बंगला के उपन्यास माने जाते क्या मराठी के उपन्यास माने जाते हैं इसका उत्तर आपको बताना है और उत्तर आपका हो जाता है पुलिसर ये जो है न हिन्दी उपन्यासों के माने जाते हैं हिंदी उपन्यासों की सरचना, सरचना के मूल आधार, सरचना के मूल आधार माने जाते हैं तो मूल आधार माने जाते हैं अंग्रेजी के उपन्यास मूल आधार कुण मान जाते हैं अंग्रेजी के उपन्यास अंग्रेजी के ढंका हिंदी का प्रतम मौलेक उपन्यास कौन सा है तो आपको पता है बुड़िसर कौन सा है उत्तर आपका होगा अंग्रेजी के उपन्यास क्यानी कि आपका D नमबर थीक है अंग्ला कॉस्चन देखो अग्ये ने कुल कितने सब्तकों का प्रकासन किया 5,4,3 यह दो अग्ये ने कुल कितने सब्तकों का प्रकासन किया और सबी लोगों ने बताया कि सर अग्गे ने कुल कितने सब्तकों का प्रिकासन किया तब उत्तर चला जाता है तीसरा उननी सब्तक प्रिकासित हुएते दोस्तों है ना इसको याद रख़िए नास चार तार सब्तक जिन्हे सब्तक बोला जाता है सब तक तो ये चार हुए थे है ना भूशन का बास्तविक नाम क्या था ये उत्तर आपको बताना है घंस्याम रास बहारी कशनदास या पिर चंद्र भूशन भूशन का बास्तविक नाम क्या था आपने दोस्तों भूशन को पड़ा भूशन आपको पता है कि इनकी एक रचन है सिवराज भूषण जो मैंने कई बार आपको बताई है इस सिवराज भूषण में 105 अलंकारों का वर्णन किया जबकि आपको पता है बरत मुनी ने मात्र चार अलंकार माने चार अलंकार परतमुनी ने मात्र आठ रसों को माना चार अलंकारों को माना है ना जबकि सिवराज भूषण में 105 अलंकारों का उल्लेक है रचनाकार कौन है भूषण है भूषण का बास्तविक नाम क्या है तो आपको बताना है घंस्याम भूषण का बास् को सही है है ना सत्रंज सतिका सत्रंज सतिका किरती के रिचनाकार कौन है एसे सभी साती वीडियो को लाइक करें जो हिंदी साहित पढ़ना चाहते हैं हिंदी साहित के एक्जामों में रेगूलर दोस्तों अध्यन करना चाहते हैं हिंदी साहित को बहुत स्ट्रॉंग बनाना च साहते हैं वो साती सभी जोड़े रहे चैनल से एप डाउनलोड कर लें सेल्फ स्टेडी किलासेस रेगुलर अध्यन करें है ना अध्यन इतना हो जाएगा कि हिंदी साहत में कुछी दिनों में आप दोस्तों बहुत अच्छे हो जाएगा ऐसे ऐसे स्टूडेंटों का हुआ है ना तो दोस्तों सत्रंज सतिका किर्टी के रचनाकार कौन है ये आप से पूछा गया वेकारी दास हैं क्या रास बहारी हैं कशन दास हैं क्या पर रस निदी हैं तब आपका उत्तर सीधा जाता है वेकारी दास सत्रंज सतिका सत्रंज सतिका ये वेकारी दास की रच हैं इनको याद करदा है नेक्स्ट है भूसरन दो राजाओं के दरवारी कभी थे इन में से पहले थे सिवाजी तो दूसरे कौन थे है ना अपनने पड़ा है कि सर सिवा को बखानों की बखानों छत्रे साल को सिवा को बखानों की बखानों छत्रे साल को है ना और भूसरन दो राजाओं के दरबारी कभी थे यह आप से पूचा गया पुरिण में से पहले सिवाजी थे तो दूसरे कौन थे महाराना प्रताप बोले नहीं राणा सांगा यह भी नहीं तो कौन थे छत्रे साल थे तीन नंबर आपका सही हो जाएगा तीन नमबर जिन्हों ने बताया राइट आंसर है बेरी गॉड सबी लोगों ने आंसर सही बताया है दोस्तों अब दोस्तों यहाँ पर आपको याद रखना है कि यहाँ पर इसी प्रकार से अध्यन करने के लिए यह 2020 टेस्ट सीरेज आपके लिए लांच की गई यानि कि दोस्तों एक निचोड किलास आपके लिए पैड़ बालों की जिरोने कोर्स में एड़ी सल लिया है हिंदी साहित में स्पेसल क्या है आदिकाल में स्पेसल क्या है भक्तिकाल में स्पेसल क्या है रितिकाल में स्पेसल क्या है आदुने काल नाटक अपन्यास में स्पेसल क्या है उसकी क किलास चलती है धाई बजे यानि कि दो वज के 30 मिनिट पर किलास चलती है वो आपको बताया जाता है या खिर आधिकाल में कौन-कौन से कौस्चन हमेशा पूछे जाते हैं उन पर हम चर्चा करते हैं तो यह से कोर्स में दोस्तों अगर आपको एड़ीसर लेना है अभी ओफर है ओफर का लाब उटाते हुए कोर्स में अड़ीसर ले सकते है नया बेच श्टार रुआ है नया बेच किलास होती है सामको शाले 6 बजे लाइब कलास होती है यह ना तो इस नया बेच में भी आप सुरुआत से अध्यन कर सकते हैं जहां पर आपको दोस्तों बहुत सारे ट गीतिका जी बहुत बढ़िया अदिती जी नीरू लालदास बीनू जी अर्षदीप हर्षिता जी चंचल जी बहुत बढ़िया सबी लोग इसी प्रकार से अध्यन करें संगीता प्रमोद नवदीप जी पूनम जी प्रमोद निरूपम जी अभिलासा राम मुरत प्रिबीन जी अनिल कुमार जी और सर्मिला जी बहुत बढ़िया ओपी जी लालदास जी रंजना जी लबली जी सियो कुमार जी सेलेस जी सियो सभीता जी और लबली ठाकोर जी सभी सातियों को धन्नबाद उदै उदै जी प्रतिमा बहुत बढ़िया प्रमोद जी अरुन जी कुमारी हेमा जी नीरज जी गीतिका जी बबीता जी पूजा बर्मा जी बीनु जी खुरेशी जी बहुत बढ़िया धन्वा धन्वा सभी साती लाइक सेर करते रहें बीनु सरोज जी सरमीला जी ठीक है दोस्तों एकजामपार में 10 बजे क्लास होगी वो भी आप अट्रेंड कर सकते हैं पढ़ सकते हैं ठीक है और इस लाइब क्लास से हमेशा जुड़े रहें ममतायादाव सौनु सिंग पूनम जी बोहित रीना जी ठीक है और अध्यान करते रहें ये अध्यान आपका बना रहेगा जिन भी सात्यों को एप में दोस्तों वो ल प्रिया है और आराम से पढ़ रहे हैं अध्यान कर रहे हैं ठीक है रचना प्रिया जैन्त जी आकास जी रीता पूनम जी वेरी गोड़ सबी साती ठीक है धन्नवाद लाइक सेयर करते रहें गीतिका जी सौनु जी और कमलेस जी आसा जी मंजीत खुसी जी सुरेंदर जी प् लगे हुए हैं तो जितने साती हैं सभी साती अड्मिशन लेके इंदरेश जी अपना अध्यान कर सकते हैं और हम भी आपकी दोस्तों ठीक है बिलकुल है ना नितु जी नितु गुपता जी बहरी गोड़ और ममता बहरी गोड़ बमता यादव जी है ना सुस्मा मनीशा गिल जी नवदीव जी सभी को धनवाद